के साथ ही एक और बड़ा आयोजन होने जा रहा है। 14 अक्टूबर से International Olympic Committee यानी कि IOC का बहुत बड़ा इवेंट मुंबई में होने जा रहा है। पिछले 40 साल में पहली बार है जब भारत IOC के सेशन की मेजबानी करेगा। IOC session Olympic movement की सबसे बड़ी सुप्रीम बॉडी है। ओलंपिक्स गेम्स के लिए आयोजन स्थलों के चयन का फैसला इसी सेशन के दौरान होगा। इसलिए ओलंपिक्स गेम्स के लिए भारत की मेजबानी की दावेदारी को लेकर मुंबई में होने जा रहे IOC सेशन को बेहद अहम माना जा रहा है। भारत में IOC सेशन का आयोजन भारत में ओलंपिक्स मूवमेंट की वापसी के तौर पर देखा जा रहा है। खास बात यह है कि क्रिकेट को ओलंपिक्स खेलों में शामिल किया जाए या नहीं, ये फैसला भी मुंबई में ही होने वाले IOC सेशन के दौरान हो सकता है। और इस बड़े आयोजन का सबसे बड़ा श्रेय दिया जा रहा है रिलायंस फाउंडेशन की फाउंडर चेयरपर्सन Nita Ambani की कोशिशों को। Nita Ambani भारत को एक खेल महाशक्ति बनाने के महाशक्ति बनाने के अभियान में लगी हुई हैं। साल 2016 में Nita Ambani IOC के लिए चुनी गई थी। IOC के सदस्य बनने वाली Nita Ambani पहली भारतीय महिला हैं। IOC में आने के बाद Nita Ambani की IOC के कई आयोगों में नियुक्ति हुई। IOC के तीन अलग-अलग आयोगों में Nita Ambani सदस्य हैं। Olympic Committee से Nita Ambani के जुड़ने से उनके अंतर्राष्ट्रीय अनुभवों का देश को भी फायदा मिल रहा है। IOC सेशन 2023 को मुंबई में लाने के भारत के प्रयास में बड़ी कामयाबी मिली है। ये 40 साल बाद भारतीय और वैश्विक खेल परिदृश्य में एक बड़े बदलाव की शुरुआत है। यहां रुके।